हिंदू धर्म छोड़ लोग अपनाना चाह रहे बौद्ध धर्म, Gujarat सरकार ने लिया बड़ा एक्शन। दोस्तों, हिंदू धर्म छोड़कर बौद्ध बनने का सिलसिला भारत में तब से जारी है जब भारतीय संविधान के निर्माताओं में से एक डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने साल 1956 में बौद्ध धर्म स्वीकार कर लिया था। वहीं अगर Gujarat की बात करें तो यहाँ हर दशहरा और अन्य त्योहारों के मौके पर आयोजित कार्यक्रमों में ज्यादातर दलितों को सामूहिक रूप से बौद्ध धर्म अपनाते देखा जा रहा है। वहीं अब Gujarat सरकार ने एक सर्कुलर जारी किया है जिसमें कहा गया है कि बौद्ध धर्म को अलग मत की तरह देखना चाहिए। अगर कोई हिंदू, बौद्ध, जैन या सिख धर्म अपनाना चाहता है तो इसके लिए जिला मजिस्ट्रेट से पूर्व अनुमति लेनी जरूरी है। राज्य सरकार ने इसके पीछे दे Gujarat freedom of religion act 2003 के प्रावधानों का हवाला दिया है। दोस्तों, आपको बता दें कि ये सर्कुलर राज्य के गृह विभाग ने 8 अप्रैल को जारी किया था। सरकार को पता चला था कि बौद्ध धर्म अपनाने की इच्छा रखने वाले आवेदनों को नियमों के मुताबिक संबोधित नहीं किया जा रहा था। इस सर्कुलर पर गृह विभाग के डिप्टी सचिव विजय बड़ेका ने हस्ताक्षर भी किए हैं। आपको बता दें कि Gujarat में हर साल बड़ी संख्या में दलित बौद्ध धर्म अपनाते हैं और ऐसा खास तौर पर दशहरा और अन्य त्योहारों के दौरान आयोजित होने वाले कार्यक्रमों में भी देखा जाता है। इसी के साथ आपको बता दें कि Gujarat सरकार ने जो सर्कुलर जारी किया है उसमें कहा गया है कि जिला मजिस्ट्रेट के कार्यालय Gujarat freedom of religion act का गलत मतलब निकाल रहे हैं। ये जानकारी मिली है कि हिंदू धर्म से बौद्ध धर्म में जाने के लिए आने वाले आवेदनों को लेकर नियम अनुसार प्रक्रिया का पालन नहीं किया जा रहा है। कई बार ऐसा कहा जा रहा है कि धर्मांतरण के लिए पूर्व अनुमति लेने की जरूरत नहीं है। सर्कुलर में इस बात पर जोर दिया गया है कि ऐसे मामलों में लापरवाही ना हो। साथ ही इसमें कहा गया है कि कानून के अनुसार बौद्ध धर्म को एक अलग धर्म की तरह देखा जाना चाहिए। अगर कोई हिंदू व्यक्ति बौद्ध, जैन या सिख धर्म अपनाना चाहता है तो जिला मजिस्ट्रेट से निर्धारित फॉर्मेट में पूर्व अनुमति लेना काफी जरूरी है। इसके अलावा जो व्यक्ति धर्म परिवर्तन करवा रहा है उसे इसकी जानकारी जिला मजिस्ट्रेट को जरूर देनी चाहिए। साथ ही जिला मजिस्ट्रेट ऐसे आवेदनों का ध्यान से अध्ययन करके और उसके बाद ही फैसला ले सकता है। फिलहाल दोस्तों, आप Gujarat सरकार के इस फैसले पर क्या सोचते हैं, कमेंट बॉक्स में अपनी राय हमें जरूर बताएं। वीडियो को लाइक और शेयर करें और आपके अपने चैनल KABEER NEWS को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। नमस्कार।